हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मोनिका और मैं आज आपके लिए एक पार्टी स्टार्टर की रेसिपी लेके आई हूं। हम हमारे घर में जब भी पार्टी रखते हैं तो हम ऐसा चाहते हैं कि फ्रेंड्स के सामने ऐसा सर्व करें कि वो हमारी तारीफ़ करे, वो उन्हें देखने में भी यूनिक लगे और खाने में भी कुछ अलग लगे। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी bread की रेसिपी लेके आई हूँ, बच्चों को और बड़ों को सबको ही पसंद आती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, इसे आप अपने घर पर मिनटों में बना सकते हैं। इसे बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम bread लेंगे। मैंने यहाँ पर ये वाइट bread यूज़ किया है। अब इस bread को हम हाफ कट कर देंगे। मैं इसे बीच में से हाफ कर रही हूँ, आप चाहे तो इसे ट्रायंगल शेप में भी कट कर सकते हैं। और इसी तरीके से हम सारी bread को हम कट कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पे कुछ अपनी पसंद के अनुसार सब्जियाँ ली हैं, आप चाहे तो इसे अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। इसमें मैंने प्याज, शिमला मिर्च, tomato और sweet corn और ,olives लिए हैं, जिसे मैंने कट कर दिया है। अब इस रेसिपी में मैंने सिजलिंग के लिए मैंने यहाँ पे chilli flakes, mix herb, basil और ओरिगेनो यूज़ किया है। अब हम एक प्लेट लेंगे, इसके ऊपर हमने जो bread कट किया था उसको तिरछा एक के ऊपर एक रखते हुए एक सर्कल बना देंगे। ये देखिए, इस तरीके से मैंने bread को इस प्लेट में सेट कर दिया है। यहाँ पे मैंने एक अमूल का बटर लिया है, जिसका वन फोर्थ पार्ट में कट करके इसे एक बाउल में डालकर इसे मेल्ट कर दूंगी। अब मैं इसमें ये ग्रेट किया हुआ एक चम्मच गार्लिक डाल दूंगी और इसी के साथ मैं ये हाफ चम्मच जितना honey ऐड कर रही हूँ। इसमें इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इस बटर को हम ब्रश की सहायता से इस bread पर अच्छे से लगा लेंगे। इसी तरीके से मैंने ये बटर सारी bread पर लगा लिया है। अब मैंने यहाँ पे ये चीज़ स्लाइस लिया है, जिसको मैं दो हिस्सों में कट कर दूंगी। इस चीज़ स्लाइस को हमें bread के इन साइड में एक सर्कल बनाते हुए अच्छे से लगाना है। अभी हमारे जो कॉर्नर बच गए हैं, अब उसमें मैं ये चीज़ स्लाइस के छोटे पीसेस करके उसे लगा रही हूँ, जिससे कि ये सर्कल अच्छे से कवर हो सके। अब यहाँ पर मैंने ये होममेड केचप लिया है, इसे भी हम इसके ऊपर अच्छे से फैला देंगे। जहाँ पर मैंने ये चीज़ लगाया है, मैं उतना ही सॉस लगा रही हूँ, पूरी bread को इसे कवर नहीं कर रही हूँ। अब इसके ऊपर हमने जो वेजिटेबल्स ली थी वो इस पर लगा देंगे। सबसे पहले मैं इसके ऊपर ये बारीक कटा हुआ प्याज डाल रही हूँ। फिर मैंने ये ग्रीन capsicum लिया है, उसे भी इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ और साथ में इस पर ये चॉप tomato और sweet corn डाल रही हूँ। अब हमने जो ,olives लिए थे कट करके, उसे भी इसके ऊपर डाल देंगे। अब इसके ऊपर मैं ये chilli flakes, oregano, mix herb और बेसिल डाल दूंगी।
अब मैंने ये सारी सीजलिंग डाल दी है। अब हमें इसके ऊपर चीज़ की टॉपिंग करनी है, तो उसके लिए मैंने ये यहाँ पे mozzarella cheese लिया है। जहाँ पर मैंने ये वेजिस डाली है उसके ऊपर मैं ये mozzarella cheese डाल दूँगी। आप चाहे तो इसकी जगह पिज़्ज़ा चीज़ या प्रोसेस चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। चीज़ से हमें इस bread को पूरा कवर नहीं करना है, इसे हाफ ही कवर करना है। चीज़ को मैंने अच्छे से इसके ऊपर डाल दिया है। ये जो एक्स्ट्रा चीज़ जो हमारी प्लेट में नीचे आ गई है उसे बेक करने से पहले हम इसे क्लीन कर देंगे। प्री हीटेड ओवन में 180 डिग्री पर सात से आठ मिनट के लिए इसे बेक करेंगे। ये देखिए चीज़ कितनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। ये देखने में कितना सुंदर लग रहा है। ये देखने में जितना अच्छा दिख रहा है उतना ही खाने में भी बहुत ही चीज़ी और बहुत ही टेस्टी बना है। आप भी इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें। अगर आप अपने घर में garlic bread या pizza बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से आप इसे बनाकर सर्व करें, जिससे कि आपके घर में सब देखकर एक बार ज़रूर पूछेंगे कि आपने ये क्या बनाया है। तो आप इसे अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.